हेलो दोस्तों, Total Solution milan में आप लोगों का स्वागत है। आज का वीडियो एक Oreva का I P twenty home heater है दोस्तों। तो ये दोस्तों मिनी होम हीटर है। तो इसका प्रॉब्लम है पूरा डेड है। तो इसमें देखिए इसका नाम भी लिखा हुआ है, इसका मॉडल नंबर भी लिखा हुआ है। तो ये ख़राब हो गया, पूरा डेड हो गया। तो इसको चलिए देखते हैं कैसे रिपेयर कर सकते हैं। इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं रहता है। एक इसमें फ़ैन डाला हुआ है, अंदर का जो हीट है वो बाहर निकालने के लिए जो पंखा लगा हुआ है वो एसी में चलता है। एसी वाला छोटा जो पंखा रहता है वैसे ही ये पंखा है। और इसमें एक रेगुलेटर दिया हुआ है और रेगुलेटर से पंखा को आप कंट्रोल कर सकते हो, ये, ये वाला पंखा को। और दोस्तों और एक इसमें टू कॉइल दिया हुआ है जो कि नाइक्रोम तार से बना हुआ है। आ, उससे ही आप हीट को कंट्रोल कर सकते हो, हीट को बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो। तो दोस्तों इसका जो एसी कनेक्शन है वो दोस्तों ये पहले जो थर्मोस्टेट से होके एक कॉइल में आता है, उसके बाद कॉइल के एक सिरा होके जो रेगुलेटर है फ़ैन का, रेगुलेटर में आता है और रेगुलेटर से फ़ैन में जाता है। और यहीं पे देखिए एक वायर जो है ये टूट गया है इसका, तो इसको थोड़ा मोड़ के रखा था पहले भी, आ, शायद ये वायर टूट गया था, उसको थोड़ा मोड़ के रखा है। तो ऐसे मोड़ के इसमें नहीं चलेगा, ये कट जाएगा बार बार और पंच हो जाएगा। तो हम इस प्लेट को आहिस्ता आहिस्ता खोल लेते। तो इसको बहुत ही सावधानी से करना पड़ता है, नहीं तो ये इंसुलेटर वाला जो प्लेट रहता है दोस्तों है, तो ये ख़राब हो जाता है, ये डैमेज हो जाएगा। तो इसका जो लॉक है दोस्तों, वो लॉक को थोड़ा सा हम स्क्रू ड्राइवर के मदद से थोड़ा डिस्टेंस बना के उसके अंदर वायर को डाल के प्लास के मदद से हम इसको दबा देंगे अच्छे से, वो सील हो जाए, नहीं तो ये वायर लूज़ होगा, वहाँ से बार बार टूट जाएगा। तो देखिए इसको तो हमने कर दिया है। तो ये तो पहले से भी उसके ऊपर मुड़ा हुआ था, इस इससे प्रॉब्लम नहीं है। इसको हम ढक्कन को लगा देते, हम देखेंगे ये चालू क्यों नहीं हो रहा है दोस्तों। तो इसमें आ, दो जगह में थर्मोस्टेट लगा हुआ है, आ, एक तो ऑन करने के लिए जैसा आयरन में रहता है दोस्तों, और दूसरा ये देखिए प्लेट में यहाँ पे बना हुआ है छोटा सा, ये देखिए यहीं पे, और ज़्यादा हीट होने से ये कट आउट हो जाता है ये यहाँ से। और उसके बगल में आप लोगों को दिख रहा है एक, वहाँ पे भी एक फ्यूज रहता है, थर्मोस्टेट फ्यूज़, जो शॉर्ट सर्किट होने से या ओवर हीट होने से वो कट जाता है। उसका भी टेम्परेचर रहता है दोस्तों, वो टेन एम्पियर का और ढाई सौ वोल्ट का होता है और तरह तरह एम्पियर का होता है। तो इसमें शायद टेन एम्पियर का ही होगा, इसके ऊपर लिखा ही नहीं दिख रहा है दोस्तों, लिखा ही मिट गया है। तो प्लेट को हम खोल लेते हैं। खोलने के बाद इसको हम ऐसे करके आहिस्ता आहिस्ता आपको खोलना पड़ेगा। ये ये लॉक बहुत ही नाजुक है, लॉक भी टूट सकता है या ये प्लेट भी टूट टूट सकता है, जो हीट को कवर करता है दोस्तों। ये जलता नहीं है ये वाला प्लेट। ये ये देखिए, ये पे एक थर्मोस्टेट लगा हुआ है, तो यहाँ से काट आउट होता है। तो दोस्तों दोनों जो थर्मोस्टेट है उसके अंदर जो छोटा छोटा बिंदी रहता है दोस्तों, जहाँ से कनेक्ट होता है, वही पे थोड़ा रस्ट आने के कारण भी ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो उसको जीरो पेपर से हम उसको घिस लेंगे। ये वाला देखिए नॉब है, ये थर्मोस्टेट का नॉब है, ये इसको घुमाने से ऑन होगा। उसके बाद आप पंखा को चला सकते हो। अगर इसको थर्मोस्टेट को ऑन नहीं करते हो तो पंखा आपका नहीं घूमेगा। तो इसमें एक बार लाइन देके देखते, अभी तो मैंने जो नाइक्रोम वायर का कनेक्शन जो थोड़ा सा पेच मार के लगा हुआ था उसको हमने खोल के अच्छे से सील कर दिया। वैसे दो चार बार कट गया होगा क्योंकि उसमें अच्छे से उसमें वो सील नहीं किया था, थोड़ा उसमें पेचा के रखा था, इसीलिए वो वायर बार बार टूट रहा था वहाँ से हीट होके। तो देखिए हम इसमें अभी कनेक्शन देंगे। इसमें एलईडी लाइट को ग्लो करना चाहिए। तो देखिए कोई भी एलईडी लाइट इसमें ग्लो नहीं कर रहा है। मैं सीरीज में इसका कनेक्शन कर रहा हूँ, तो ये अभी भी पूरा डेड है। तो ये चीज़ पहले बार मेरे पास आया है दोस्तों, इसको पहले गौर से देखना पड़ेगा। इसका जो कनेक्शन है पंखा का, एक कॉयल होके आता है। एसी कनेक्शन 220 वोल्ट थर्मोस्टेट से होके कॉयल में आता है और ये नाइक्रोम वायर का जो कॉयल है इस कॉयल होके फिर रेगुलेटर में जाता है और रेगुलेटर से सीधा जो है पंखा में जाता है दोस्तों। और इसके अंदर ये देखिए जीरो पेपर से हम थोड़ा घिस देंगे, यहाँ पे रस्ट वगैरह पड़ जाता है, बार बार स्विचिंग होता है उसके कारण, मतलब उसमें ऑन होता है ऑफ होता है ऑन होता है ऑफ होता है। तो इसके कारण क्या होता है वहाँ पे थोड़ा फ्लैश होता है, होते होते कार्बन जमा हो जाता है। तो उसके कारण भी बहुत सारा प्रॉब्लम आता है, डेड हो जाता है। तो इसको हम थोड़ा खोल लिया तो इसको साफ़ कर लेंगे। उसके बाद इसका कंटिन्यूटी हम टेस्ट करेंगे इसका हाँ थर्मोस्टेट का। तो ये देखिए मल्टीमीटर ले लिया है हमने, तो इसका हम चेक कर लेंगे अभी कंटिन्यूटी। तो देखिए इस जगह में हमको कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है। ये जो फ्यूज है दोस्तों, थर्मल फ्यूज़ है थर्मोस्टेट, ये थर्मल फ्यूज है, हीट हीट ज़्यादा हीट होने से ये कट जाता है और कट आउट कर देता है। ये अगर आपका ख़राब हो जाता है तो इसको आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, नहीं तो ये पे आपको जंपर करने का ज़रूरत है। तो देखिए थोड़ा सा हम हीट करके देखते हैं इसमें कनेक्शन आता है कि नहीं। एकदम पूरा शायद ख़राब हो गया है। तो देखिए थोड़ा सा हीट हमने कर दिया है, अब इसको चेक करेंगे। तो दोस्तों ये पूरा ख़राब है, इसमें कंटिन्यूटी आना चाहिए, ये कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है। और दोस्तों इसको आप चेंज करने जाओगे तो ये वाला जो इंसुलेटर प्लेट है दोस्तों ये ख़राब हो सकता है, क्योंकि ये सील किया हुआ है। तो आ, उसको फिर से आपको सील करना पड़ेगा, सील को आ, काट के। तो उसके कारण प्लेट अगर टूट जाता है तो आपका काम बिगड़ जाएगा। तो उतने दिक्कत का ज़रूरत नहीं है। आपके पास थर्मोस्टेट है तो आप उसके बगल में ही उससे जोड़ सकते हैं, और नहीं तो उसको हम जंपर करेंगे। यहीं पे हम चेक कर लेते हैं कनेक्शन ये वाला थर्मोस्टेट सही काम कर रहा है क्या। इसका कनेक्शन चेंज चेक करेंगे दोस्तों। तो देखिए यहीं पे जो कनेक्शन है, देखिए ये वायर जो है थर्मोस्टेट होके कॉइल में जाता है, उसके बाद कॉइल से होके रेगुलेटर में आता है, और रेगुलेटर से होके देखिए एक काला वाला वायर जो है आ, रेड वायर के बगल में वो काला वायर से फैन में जाता है दोस्तों। और येलो कलर का एक वायर दिख रहा है, वो आर्थिन का वायर है दोस्तों, जो पंखा में भी गया है। इसको थोड़ा ऑन ऑफ करके देख लेते इसमें और कुछ प्रॉब्लम है क्या फ्यूज को छोड़ के। इसको कंटिन्यूटी टेस्ट करना पड़ेगा।
तो दोस्तों यही पे हमको क्वांटिटी मिल रहा है वो सही है, वो ख़राब नहीं है। तो ये फ्यूज़ को हमको चेंज करना पड़ेगा। तो इसमें ये थर्मोस्टेट है तो आप उसको लगा सकते हो। तो लगाने में वो बहुत ही दिक्कत है, देखिए कैसे इसको लगाया है। ये बहुत ही सावधानी से करना पड़ेगा, नहीं तो ये प्लेट टूट जाएगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, मेरे पास अभी थर्मोस्टेट नहीं है, इसको चालू करने के लिए हम इसमें एक जंपर करेंगे। इसमें टेन एम्पियर तक आप एक फ्यूज़ भी लगा सकते हो काम चलाने के लिए। वो तो सही नहीं होगा, लेकिन वो अगर आपको थर्मोस्टेट मिलता है तो वो लगाने से बिल्कुल सही होता है। तो मैं यहाँ पे कॉपर का वायर लूँगा, उससे इसको हम जंपर करूँगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए चार वायर हम ले लिया है पतला पतला, तो इसको जोड़ के ही हम इसका जंपर करेंगे। चारों वायर को एक साथ हम जोड़ लेंगे। दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। मेरे चैनल का प्लेलिस्ट में जाके आप ढेर सारा वीडियो है, करीब करीब तीन सौ, आप उसको देख के लाभ उठा सकते हो। वीडियो को एंड में आपको एंड स्क्रीन में कुछ वीडियो हमको हमारा दिख जाएगा और आई बटन में ऊपर भी आ, आप क्लिक करके मेरा कुछ वीडियो देख सकते हो। तो देखिए मैं इसको हम जोड़ दिया हूँ और इस वायर में थोड़ा सा हम इंसुलेटर भी लगा दिया हूँ, जो पाइप मिलता है। अगर ये जल जाता है तो प्लेट को नुकसान नहीं पहुँचा पाएगा, नहीं तो प्लेट वहाँ से जल सकता है क्योंकि फ्लैश होने से। तो अभी देखिए इसका जितना भी वायर है दोस्तों, हमको इसको सही से सेट करना है। एक के साथ दूसरा वायर टच होने से इसका जो है रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, तो उसमें वायर काटने की चांसेस रहेगा। ये नाइक्रोम तार से बना हुआ रहता है, इसमें अच्छा क्वालिटी का नाइक्रोम तार यूज़ होता है दोस्तों। तो देखिए अभी मैंने इसका कनेक्शन तो कर देंगे एक एक करके रेगुलेटर में कॉइल का। अभी इसमें हम एसी का लाइन देंगे दो सौ बीस वोल्ट सीरीज में, तो हम देखेंगे पंखा घूमता है क्या और उसका जो एलईडी ग्लो करता है क्या, यह हमको देखना पड़ेगा हमने जंपर करने के बाद।
तो हम अभी इसको चेक करते। तो देखिए ये दोस्तों मेरा पंखा भी घूम रहा है और एलईडी भी ग्लो हो रहा है। तो अभी कॉयल तो उतना हीट नहीं होगा क्योंकि हम सीरीज में इसको चेक कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा गर्म हो सकता है, शायद थोड़ा सा गर्म हुआ है। तो कोई बात नहीं दोस्तों, कॉयल हो कि कनेक्शन पंखा में आता है, हम जब इसको लाइन देंगे तो ये बिल्कुल सही।